सुमार्टपोन का इस्तमाल ज़्यादातर लोग वौट्सवप चलाने, फेस्बुक चलाने या फिर सेलफी लेने के लिए करते होंगे कि Anticcup दोस्तों यह बिल्कुली गलत है क्या स्मार्टपोन के जरीए सिर्फ इतनी ही बाते करनी हैं है आप स्मार्टफोन के जरिये रोज मर्रा की जिन्दिगी के पांच ऐसे काम आसान बना सकते हो मैंने इस वीडियो में आपको बताया हुआ है नमस्कार दोस्तो, मेरा नाम हेल पेशिंद्रे आप देख रहे हैं सबके रहे हैं युटूब चैनल बहुत-बहुत स्वागद आपका अगर आप याँ फर्स्ट टाइम आए हैं मोटिगेशनल एवं टेक्निकल या और भी ज्यान वर्तग बाते जानने में रूची रखते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें सबके रहे चैनल को और बेल आई को पर क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिए जिससे आपको हमारे नए नए वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिल जाए सबसे पहले हम बात करते हैं बबल लेवल एप की इस एप्लिकेशन के जरिए आप किसी भी ऑबजेट का जो लेवल है या फिर एंगल है उसे सही से कर सकते हो जैसे कि हम घर में कभी दिवार पर फोटो लगा रहे होते हो तो उस टाइम पे हमें फोटो का लेवल जो होता है वो एक्जस करने की बारी आती है तो हमें किसी की मदद लेनी पड़ती है हमें उसे पूछना पड़ता है कि भाई सही से लगाया के नहीं कि त्रेडा है के तो उस टाइम पे हमें ये जो एप्लिकेशन है वो मदद रुप साबित होती है इस application की मदद से आप उस photo का जो level है या angle है उसे सही से जमा सकते हो इतना ही नहीं construction करने वाले या car painter और साथ की सुथार काम वाले या फिर photographer भी इस application का इस्तमाल कर सकते photographer अपने tripod पर जो भी camera है या फिर mobile अगर आपने tripod पर लगाया हुआ है तो आप उस camera का जो सही से मतलब लगाया हुआ है कि नहीं उसका जो angle है वो आप check कर सकते हो इसके जरिए इतना ही नहीं बल्कि आप table tennis अगर खेर रहे हो तो table का जो level होना चीए समतल होना चीए तो उसे भी आप इसके जरिये में चेक कर सकते हो और केरम बोड का भी लेवल आप इसके जरिये चेक कर सकते हो इस प्रकार से और तो बहुत सी बात है है इस application के जरिये आप किसी भी object का लेवल जो है वो सही से है या नहीं वो चेक कर सकते हो सेट कर सकते हो अब दूसरे नमपर पें बात करते है फोटो मैट एप की इस application के जड़िए किसी भी बीज गणीत का सवाल हो या फिर अंक गणीत का सवाल हो उसका solution with answer के साथ आप राप कर सकते हो इस application को सिर्फ आपको सिर्फ इंस्टॉली करना है और उपर फोटो जो आइकॉन है उसपर क्लिक करना है और जो square box है उसमें आपको किसी भी सवाल का solution चाहिए तो उसको वहाँ पर ले जाना है जैसी ले जाओगे ऑटोमेटिकली scan करने लग जाएगा और within a second आपको उस सवाल का answer मिल जाएगा मैंने एक 9th की किताब है उसमें लगुगणक chapter है मैंने उस chapter का एक सवाल scan करके देखा था तो तुरंती within a second उसका उत्तर solution के साथ मुझे मिल गया था मैं खुद आश्चरे चकित हो गया था इस application का इस्तमाल विद्यारतियों और teacher के लिए बहुत ही उपयोगी है और तो और हम रोजबर उसके जीवन में भी इसका इस्तमाल कर सकते है जब भी हमें कोई भी सवाल मनलोगी कागच पर हाथ से लिखा हुआ है उस सवाल का भी solution हम ला सकते है कोई भी बिल हो उसका भी solution हम इसके जरिये कर सकते है अब तिसरे नमबरे में बात करते हैं कि जब भी हमारे घर में किसी भी remote की बैटरी खतम हो जाती है तो हमें एक पल के लिए इसा सुचने लग जाते है कि remote खराब हो गया है या फिर वो device खराब हो गया है हम भारतियों के एक पुरानी आदत है अगर मानलो कोई भी चीज खराब हो गयी हो तो सबसे पहले उसकी पिट ठोकते या फिर remote की पिट ठोकते कि वो खराब तो नहीं हुआ है सही से चल भई मैं आपको एक टक्निक बताने जा रहा हूँ इस तक्निक में आप अपने remote की battery टेस्ट कर सकते वो भी अपने mobile के जरिये इसके लिए आपको सिर्फ अपने mobile का camera on करना होगा और उस camera में आप camera के सामने आपको remote को ले जाना होगा और किसी भी पैटम को दबाना होगा और आप देखोगे कि अगर उसमें light हो रही है अर्थात की battery सही है remote भी सही है आपके device में खराब ही है अगर मान लो कि वो light नहीं हो रही है तो इसका आर्थ यह होता है कि battery खतम हो गई है battery change कर दो remote की जो signal light होती है वो infrared light होती है जिसे हम तो नहीं देख सकते हैं किन्तो हमारा mobile का जो camera है वो देख सकता है या फिर कोई भी अच्छा वाला DSLR camera भी उसे देख सकता है इस प्रकार से आप किसी भी remote की battery खतम होई है कि नहीं वो check कर सकते हो अब चौथे नंबर में बात करते हैं Google 3 application की इस application के जरिया आप किसी को भी कहीं पे भी पैसा transfer कर सकते हो जोस्तों ये application बिल्कुल ही secure है Google नाम आता है तो trust नहीं करने की तो कोई गुझाईस ही नहीं रहती इस application की खास बात ये है कि जैसे WhatsApp में हमें contact list दिखाई देते हैं हम उनसे chatting कर सकते हैं बिल्कुल इसी प्रकार यहां पर भी Google टेज जो भी user है उन्होंने ये application इस्टोल किया हुआ है उनके यहां पर mobile number दिखाई देते हैं हमें contest list में हमारे contest list में जो भी होते हैं हम उनसे कभी भी पैसे का lending कभी भी कर सकते हैं बिल्कुल तुरंती इसमें जल्दी से payment हो जाता है किसी को भी payment send करो तो बहुत ही जल्दी payment send होता है अगर कोई Google टेज यूजर नहीं भी है फिर भी हमें किसी के account में पैसा transfer करना है तो IFSC code नाम और account number के जरिये भी यह तुरंती कर सकते हैं आप किसी को भी पैसा transfer और दूसरा इसमें और एक feature से QR code वाला और दूसरा और एक feature से ultrasonic frequency वाला जिसमें आप mobile को बाजू-बाजू में रखकर भी एक दूसरे से payment share कर सकते हो अच्छी बात यह है कि इसमें हमें कोई भी transaction करने पर कोई भी प्रकार का charge नहीं लगता और भी अच्छी बात यह है कि इसमें अभी एक skim चल रही है अगर आप किसी भी refer की जरिये ये application को install करते हो तो आपको तुरंती 51 रुपे मिल जाएंगे और refer करने वाले को भी मिलेंगे 50 रुपे अगर आपके ध्यान में कोई refer करने वाला नहीं है तो नीचे मैंने अपनी खुद की एक refer ring प्रोवाइट की आपको आप चाहो तो उसके जरिये install कर सकते हो तुरंती आपको 51 रुपे मिल जाएंगे उसके लिए जरूरी ये है कि आप किसी भी Google तेज यूजर से कुछ ट्रांजेक्शन एक पहला ट्रांजेक्शन करना जरूरी है आप उनसे एक रुपे का ट्रांजेक्शन कर लिए जिससे आपको 51 रुपे तुरंती मिल जाएंगे इसको install करते ले टाइम ध्यान रखने वाली बात ये है आपका जो मॉबाइल नंबर है वो बैंक से बना चाहिए और डूसरा है कि आपका जो जो भी आपद है उसका SIM काड उसी मॉबाइल में जस मोबाइल में आप ये application श्रूर्ण कर रें हो उसे बातवों इनबादों को ध्यान रखकिये जब भी आप इस्टॉल करने बेठे हो, जैसे इसका नाम है तेज, इसी प्रकार से इसका काम भी है, बहुत ही तेज, किसी को भी ट्रांजेक्शन कर सकते हो, तुरंत ही किसी के भी खाते में पैसे आ जाते हैं, मैं कई दिनों से इस एपलिकेशन का इस्तेमाल कर रहा हूँ, आप खुछ चा आते हो, वहाँ पर अच्छे से नेट नहीं आ रहा होता है, इसके कारण होता है, नेट की क्वालिटी, इसे आप अच्छे से जानने के लिए एक एपलिकेशन है, नेट वालसेटी करके, उस एपलिकेशन को जैसे इंस्टोल करोगे, यहाँ पर आपको नेट की जो प्राप्त करता हूं तो इस प्रकार से आप जान सकते हो इस application के जरीए कि किस जगह पे net की quality अच्छी आ रही है और इतना ही नहीं इस application के जरीए आप पर net की speed भी चेक कर सकते हो आसाई कि आप कोई जानकारी पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो लाइक कर दीजे शेर कर दीजे अगर आपका कोई सवाल हो सुझा हो नीचे मुझे कमेंट द्वारा अवश्य बताए मैं उसका जवाब अवश्य दूंगा और हाँ ऐसी नही के लिए गुडबाई टेक केर धन्यवाद